हेलो दोस्तो, इस वीडियो में हम ये क्यूट स्माइली प्लांटर्स बनाएंगे और यहां मैं आपको ये भी बताऊँगा कि आपको ये प्लांटर्स बनाते वक्त क्या साफधानिया बरतनी हैं जिससे कि आप ये प्लांटर्स बड़ी असानी से और बेना किसी परिशानी के बना पाएं तो चलिए शुरू करते हैं तो सबसे पहले वाइट सिमन घोलते वक्त जो आपको बात ध्यान में रखनी है वो ये है कि घोलते समय उसको अच्छे से मिलाएं और फिर गोलने के बाद उसको 4-5 मिलिट के लिए रखते हैं इसको करने कारीजन ये है कि वाइट सिमन में कुछ कैमिकल सोते हैं और वो पाने के साथ मिलने पद ये ग्यासेदि करते हैं क्योंकि दोनों ही कंडिशन में ये आपकी बैलून की वोल से चिपक नहीं बाएगा और आपका फ्लांटर शेव नहीं देता है बैलून में वाइट सिमेंट भरने के बाद आपको इस वाइट सिमेंट के मिक्चर को बैलून के अंदर पहलाना है अच्छे से पहलाना है और ये प्रोसेस आपको 5-6 बार करना होगा आपाने में के बाइट सिमें के में संची बाइब को आपकी समयन है स्थाप में वो च। Henry थाफ लाते से लाएवी मिक्षक नहीं ट converts बाए़ बासृपने के बाइब के लाएग About बht announ हिके में बाए़ल ह। Let that बाने का बभाईब है यह फोर्ट बैलोन पैकप के लिए भरके रख लेता है बैलोन में वाइट सेमेंट को लास्ट बार खलाने के बाद आप इसको एक जबा पर रख लें और पिर इसको कंद से कंद 24 गंटे के बाद ही उठाएं खोलने के लिए नहीं तो आपके साथ भी कुछ ऐसा ही हो सकता है अभी प्लांटर पर एक आउटलाइन मार्ग कर लें और यहां एक शाप ब्लेट की मदद से इसको काटना शुरू करें काटने से मतलब यहां पर इसको स्लाइस में काटना नहीं है यहां आपको ब्लेट की मदद से इसको ऊपर से चारो तरफ से खुरचना है और खुरस्ते वे ही इसको काटना है अभी हमें यहां ब्लेड बड़ी हलकी हातों से चलाना होगा, क्योंकि अभी जो प्लांटर्स की वोल्सम बहुत ही कमजोर है, और जरा से ही हार्ट इट से वो तूट सकती है, इसको मजबूत करने के लिए हम इसमें लेरिंग करेंगे, इसके अंदर हम वाइट सेमें डालेंग अभी इस प्लांटर को मजबूत बनाने के लिए हमें इसमें वाइट सेमें लेरिंग करने के लिए हमें कुछ बाते हैं, जो ध्यान में रखने हैं पहली , पहली ये कि हमें white cement का जो mixture बनाना है, उसको हमें काफी पतला रखना होगा क्योंकि जैसे ही आप इस mixture को planter में डालेंगे न तो , planter इस mixture का पानी सोख लेगा और उस mixture को ये काफी ठिक बना देगा और आप इसको फैलाना ही पाएंगे दूसरी जो बात हमें धियान रखनी है वो यह कि लेरिंग करते वक्त हमें उसको बहुत ज्यादा नहीं फैलाना है तिल्कि जैसी हम उसमें मिक्सर डालेंगे, प्लांटर उसका पानी सोख लेगा और प्लांटर की वह बहुत कमज़र हो जाएंगे और जादा पैलाने या हिलाने से वह तूट सकता है इस लेरिंग को हम 3-4 गंटे के इंटरवर पर करेंगे और 4-5 बार इस लेरिंग को हम रिपीट करेंगे या जितना की हम इसको मजबूत बनाना है उतनी हम लेरिंग कर सकते हैं अब यह प्लांटर रेड़ी है पेंटिंग और ड्रोइंग के लिए और आपको जैसा पसंद आप वैसे इसको ड्रोग कर सकते हैं वैसा इसको पेंट कर सकते हैं अगर आपको ये cute smiley बनाना है तो जैसे मैंने बनाया है आप उसकी help से इसको आसानी से ट्रोग कर सकते हैं और हाँ दोस्ते इन चारों planter में से आपको कौन सा smiley planter सबसे अच्छा लगा कमेंट सेक्शन में जबू बताएं और इस तरह की ओर वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें जब स्प्छा मेंगें करना ना रहाँ लाँ है यहाँ हैं जब स्थर्णेट लिए ट्रफे बिखना रहाँ हैं झाल प्राचर नार करेंगों तर्यार लिए्टापना नार किया जी शी दॉटार नार को राइद का एक हुआ जा हुआंगों झाल झाल कर अजाबा से लुटरो नार करेंगों जार लिए कर दो दो और टूखती है, अ जगा कर दो और अजारोगा कर दोगया खालब तूब स्थाज़ कर दोगी है, पूर स्थाली ओगटियोग। पतार दोंग है लाख अर्फ लग